लीगली रोमांस 2023 में बनी चाइनीज़ ड्रामा है। स्टोरी। इस ड्रामा की कहानी कियान वेई और लू सुन से शुरू होती है। कियान वेई अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद कानूनी विभाग में काम करती है और लू सुन उसे पहले से जानता है। वे एक दूसरे को तब से जानते थे जब वे छात्र थे, लेकिन तब वे दुश्मन हुआ करते थे। हालाँकि जब कियान वेई लूसुन के साथ काम करने आता है तो वह अपना बदला लेने का फैसला करती है और कियान वेई उसकी ज़िंदगी बदतर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ती। वह उसके साथ जितना हो सके उतना बुरा व्यवहार करती है। लेकिन कहानी में एक नया मोड़ तब आता है जब कियान वेई का एक्सीडेंट हो जाता है और वह कोमा में चली जाती है। कोमा में बेहोशी की हालत में वह सपना देखती है जिसमें वह अपनी किशोरावस्था में वापस आ गई है और वह ग्यारह साल पहले लॉ स्कूल के अपने पहले साल में वापस चली गई है। सपना दरअसल उसका अवचेतन मन है जो हमें पिछली कहानी बताता है। वहाँ ग्यारह साल पहले वह अपने दूसरे जीवन में फिर से शुरुआत करने और लुसुन से जो कुछ भी उसने खोया है उसे वापस जीतने के लिए दोगुनी मेहनत करने और अपने द्वारा पहले किए गए हर चुनाव को सही करने की कसम खाती है। उम्मीद करती है कि वह अपनी किस्मत बदल सकती है और भविष्य में और अधिक अनुकूल परिणाम पा सकती है। वह अपने पूर्व प्रेमी से भी मिलती है, जिसके साथ वह कसम खाती है कि वह इस बार उसे डेट नहीं करेगी। सबसे महत्वपूर्ण बात, वह अपने पिता की मदद करना चाहती है ताकि वह उनकी असामयिक मृत्यु को टाल सके। हालाँकि उसने कुछ ऐसा होने की उम्मीद नहीं की थी जिसे वह इतने सालों से मिस कर रही थी। लूसुन उससे प्यार करता है। इस बार वह देखती है कि लूसुन उसके लिए जो कुछ भी करता है, रक्तदान और स्ट्रीट लैंप ठीक करने से लेकर उसकी बेगुनाही को स्पष्ट करने वाले सार्वजनिक नोटिस वितरित करने आदि तक, वह सब उसे बिना बताए करता है। वह हमेशा उसके लिए मौजूद रहा, उसकी रक्षा करता है और उसे चुपचाप प्यार करता है। कियान वेई के साथ दुर्घटना कैसे हुई? क्या कियान वेई कोमा से बाहर आ पाएगी? ये जानने के लिए आपको ये C-Drama देखना होगा। रिव्यू। ये एक मनोरंजक और मधुर नाटक है जिसमें अप्रत्याशित रूप से अच्छी कहानी और कथानक है। कहानी प्यारी है, पात्र प्यारे हैं, रोमांस मधुर है और अभिनय सराहनीय है। हुआंग जिताओ के जंगली बाल कटवाने से धोखा न खाएँ। एक बार जब आप शुरुआती झटके से बाहर निकल जाते हैं तो आपको उनका मुलेट हेयर स्टाइल पसंद आने लगेगा। पूरी कास्ट अद्भुत है, अभिनय शानदार है और यादगार पात्रों के साथ एक अच्छी कहानी है। कथानक एपिसोड एक से शुरू होता है, एपिसोड दो के बीच में अस्थायी रूप से रुक जाता है जब कियान वेई अतीत में लौटती है, जहां बैक स्टोरी बताती है और कथानक बनता है। जब वो अतीत से लौटती है, कुछ दर्शक पहले एपिसोड को देखने के बाद रुचि खो देते हैं क्योंकि उन्हें उबाऊ या भ्रमित करने वाला लगता है। अगर ऐसा है तो मैं आपको एपिसोड दो के बीच में शुरू करने का सुझाव दूंगा, जब वो ग्यारह साल पहले वापस जाती है, अपने साथ आज के अनुभव को लेकर आती है। इसमें कई बार ऐसी घटनाएं याद आती हैं कि जब वो छोटी थी तो उसने क्या किया था और इस बार परिणाम बदलने के लिए वो क्या करेगी। बेहतरीन प्यार भरी कॉमेडी और बहुत ही भावनात्मक ड्रामा है। आप लीड गर्ल से प्यार करने लग जाएंगे और इस ड्रामा को देखने के बाद आपकी भावनाएं अस्थिर हो सकती हैं। आपको इससे उबरने के लिए कुछ समय लग सकता है। क्यों देखें? यदि आप रोमांस के साथ साथ कानून में रुचि रखते हैं और बेहतरीन प्यार भरी कॉमेडी और एक भावनात्मक ड्रामा देखना पसंद करते हैं तो ये ड्रामा आपके लिए है। आप इसे एक बार ज़रूर देख सकते हैं। कहाँ देखें? इसे आप एम एक्स प्लेयर पर हिंदी में देख सकते हैं।